Hello friends, welcome to GURUKUL CLASSES with the Exam Academy. आपको जैसा पता है कि हम यहाँ पे CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड क्वेश्चन का पार्ट सीरीज का जो पार्ट थ्री लेकर आए हुए हैं, जिसमें बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन रखे गए हैं, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करते हुए आइए एक क्वेश्चन को हम डिस्कस करना शुरू करते हैं। तो जैसा आपको दिख रहा है कि आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पुष्कर सिंह धामी किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? तो जानते रहिएगा पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बने हैं। उत्तराखंड देखिए ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की तीसरी महिला का नाम क्या है? तो जानते रहिएगा कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद अंतरिक्ष में जाने वाली भारत, भारत की जो महिला, जो तीसरी महिला है वो है शिरीषा बांदला। तो शिरीषा बांदला देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये याद रखना है कि कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स के बाद अंतरिक्ष में जाने वाली जो भारतीय मूल की जो तीसरी जो महिला है वो है शिरीषा बांदला, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व, विश्व दुग्ध दिवस, वर्ल्ड मिल्क डे कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा विश्व दुग्ध दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है एक जून को, और एक जून देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? I repeat, star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो जानते रहिएगा इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो है रवि शास्त्री, और रवि शास्त्री देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? रवि शास्त्री। फिर देखिए आ जाते हैं अपने फाइव नंबर क्वेश्चन में। फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में इसाक हरजोग चुने गए हैं? तो मतलब ये कह रहे हैं कि किस देश के राष्ट्रपति के रूप में इसाक हरजोग चुने गए हैं? तो जानते रहिएगा इसाक हरजोग जो हैं वो राष्ट्रपति, नए राष्ट्रपति के रूप में जो चुने गए हैं वो इजराइल के चुने गए हैं। और इजराइल देखिए आया है ऑप्शन नंबर देखिए आया है यहाँ पे ए, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि नए राष्ट्रपति के रूप में इसाक हरजोग जो है वो इजराइल के राष्ट्रपति चुने गए हैं। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में किसने international business book of the year award दो हज़ार इक्कीस जीता है? तो जानते रहे जिन्होंने इंटरने हाल ही में international business book of the year award दो हज़ार इक्कीस जीता है वो हैं जेरी विंग और नीतीश राकेश। और जेरी विंग और नीतीश राकेश दिखे हैं ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में अंकुर योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो जानते रहिएगा हाल ही में अंकुर योजना जिस राज्य ने शुरू किया है वो है मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश की बात देखिए ऑप्शन नंबर सी में आई, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए एट्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बारह सौ बत्तीस किमी the long journey home पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो जानते रहिए कि 1232 kilometre the long journey home जो नामक जो पुस्तक जो लिखी गई है ये लिखी गई है विनोद कापरी के द्वारा। और विनोद कापरी देखिए ऑप्शन नंबर बी में आया है, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आने वाले 2027 आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप में कितनी टीमें भाग लेंगी? तो जानते रहिएगा आने वाले सत्त-, 2027 आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप में जो टीमों की संख्या है जो भाग लेने वाली हैं वो टोटल भाग लेंगी 14 टीमें। और 14 टीमों की बात देखिए आए है ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए टेंथ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डिंगकू सिंह नंगगोम का, का हाल ही में निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध हैं। तो क्या है प्रसिद्ध? तो जानते रहिएगा डिंगगू सिंह नंगगोम जो हैं ये जानते रहिएगा ये बॉक्सर थे। तो बॉक्सर देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है डिंगगू सिंह नंगगोम जिनका हाल ही में निधन हुआ वो एक प्रसिद्ध बॉक्सर थे। फिर देखिए आ जाते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पॉल स्टूलर पास और जो पॉल स्लूटर किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो जानते रहिएगा पॉल स्लूटर जो थे वो थे डेनमार्क के, डेनमार्क के प्रधानमंत्री थे। और डेनमार्क देखिए ऑप्शन नंबर ई में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखिएगा, ये क्वेश्चन कह रहा है कि पॉल स्लूटर जो थे किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे। करंट की बात नहीं, ये नहीं पूछ रहा है कि अभी कौन है, बल्कि कौन थे जिनका अभी निधन हुआ है। तो जो निधन हुआ है वो डेनमार्क के थे, इतना याद रखिएगा। फिर आ जाएंगे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में असम का छठा नेशनल पार्क कौन बन गया है? तो जानते रहिएगा हाल ही में असम का जो छठा नेशनल पार्क बन गया है वो है रायमोना। रायमोना देखिए है ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये याद रखना है कि हाल ही में असम का जो छठा नेशनल पार्क बना है उसका नाम है रायमोना। फिर देखिए आ जाते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सड़सठवें बाफ्टा टीवी अवार्ड 2021 में बेस्ट ड्रामा का पुरस्कार किसने जीता? तो जानते रहिएगा सड़सठवें बाफ्टा टीवी अवार्ड 2021 का बेस्ट ड्रामा पुरस्कार जिसने जीता है वो है सेव मी टू। और सेव मी टू देखिए है ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको बस इतना याद रखना है कि सड़सठवें बाफ्टा टीवी अवार्ड 2021 का जो बेस्ट ड्रामा जो पुरस्कार मिला है वो सेव मी टू को मिला है। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि फ्रेंच ओपन 2021 में महिला एकल खिताब की विजेता कौन है? तो याद रखिएगा आप कि फ्रेंच ओपन 2021 में महिला एकल खिताब की विजेता जो हैं वो हैं बारबोरा क्रेजसिकोवा। और बारबोरा क्रेजसिकोवा देखिए हैं ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि फ्रेंच ओपन 2021 में महिला एकल खिताब की विजेता जो है वह है बारबोरा क्रेजसिकोवा। फिर देखिए आ जाते हैं अपने फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश देखिए आया है 2024 हॉकी वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा। तो याद रखिएगा कि जो भी यहाँ जो भी संख्या बताई गई, जो भी नाम बताया गया, इन सभी में याद रखिएगा आप कि 2024 हॉकी वर्ल्ड कप की मेजबानी जो देश करने वाला है वो है ओमान। और ओमान देखिए है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि ओमान वो देश है जो 2024 में हॉकी वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा, मतलब जो ओमान में ही 2024 हॉकी का वर्ल्ड कप होगा। फिर देखिए आ जाते हैं हम यहाँ पे, अ, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कि, किसने फ्रेंच ओपन का खिताब 2021 जीता है। जो फ्रेंच ओपन का खिताब 2021 का है वो उसे किसने जीता है? तो जानते रहिएगा उसको जिसने जीता है वो है नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है तो फ्रेंच ओपन का खिताब 2021 का जिन्होंने जीता है वो कौन है? नोवाक जोकोविच है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आए हैं। फिर देखिए आ जाएंगे सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो जानते रहिएगा राष्ट्रीय मानवाधिकार का नया जो हाल ही में अध्यक्ष जो चुने गए हैं वो हैं अरुण मिश्रा। और अरुण मिश्रा देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमें डी नंबर हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। आपको बस याद रखना है हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष जो चुने गए हैं वो है अरुण मिश्रा। फिर देखिए आ जाएंगे 18 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आयकर अधिनियम 1961 की कौन सी धारा आधार से लिंक नहीं होने पर पैन कार्ड को निष्क्रिय घोषित कर देगी। इसका मतलब कि आयकर अधिनियम जो भी जितने भी अधिनियम बनाए गए हैं 1961 के अनुसार कह रहे हैं कि कौन सी धारा है जिसके आ-, जिसके आधार पर अगर आधार लिंक आपका पैन कार्ड अगर जो है लिंक नहीं है तो निष्क्रिय हो जाएगा। फिर से एक बार क्वेश्चन को पढ़ते रहे कि आधार आयकर अधिनियम 1961 की कौन सी धारा आधार से लिंक नहीं होने पर पैन कार्ड को निष्क्रिय घोषित कर देगी। तो जानते रहिएगा वो जो ध्या-, धारा है वो है धारा दो सौ चौंतीस एच। और दो सौ चौंतीस एच देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको बस याद रखना है कि आयकर अधिनियम 1961 की वह धारा क्या है दो सौ चौंतीस एच है। अगर इसके अनु-, अनुसार अगर आधार से लिंक नहीं होगा पैन कार्ड तो वो निष्क्रिय हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे 19 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बेंजामिन नेतन्याहू की जगह लेने के लिए इजरायल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा बेंजामिन नेतन्याहू के स्थान पर इजरायल के जो नए प्रधानमंत्री बने हैं वो हैं नफ्ताली बेनेट। और नफ्ताली बेनेट देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब याद रखिएगा आप ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि इजरायल के नए प्रधानमंत्री कौन हैं या कौन नियुक्त हुए हैं, कौन बने हैं, तो वह है कौन? नफ्ताली बेनेट। ये आपको याद रखना है। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि, कि 2021 के फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? I repeat 2021 के फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जानते रहिए कि जिसे सम्मानित किया गया है वो है ए आर रहमान। और ए आर रहमान आया है देखिए ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये बस याद रखना है कि 2021 के फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से जिसे सम्मानित किया गया है वो है ए आर रहमान। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे 21 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने कोविड अनाथों की शिक्षा, स्वास्थ्य और रखरखाव के लिए एक नई योजना आशीर्वाद की घोषणा की। मतलब योजना का नाम है आशीर्वाद। तो क्वेश्चन फिर से समझ लीजिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने कोविड अनाथों की शिक्षा, स्वास्थ्य और रखरखाव के लिए एक नई योजना जिसका नाम क्या है आशीर्वाद योजना, इसकी घोषणा की। तो आशीर्वाद योजना की जो घोषणा किस राज्य ने की है, जानते रहिएगा वो राज्य है ओडिशा। ओडिश-, ओडिशा राज्य ने आशीर्वाद की योजना की घोषणा की है। किसके लिए किया है? कोविड अनाथों की शिक्षा, स्वास्थ्य और रखरखाव के लिए। फिर आ जाते हैं देखिए 22 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में उखना गुरेल सुख निम्नलिखित में से किस देश के राष्ट्रपति बने हैं। ये नाम है, याद रखिएगा, क्या नाम है? उखना खुरेल सुख। उ-, उखना खुरेल सुख ये कह रहे हैं किस देश के राष्ट्रपति बने हैं। तो याद रखिएगा ये जो बने हैं ये मंगोलिया के बने हैं। मंगोलिया देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मंगोलिया के जो नए राष्ट्रपति बने हैं उनका नाम क्या है? उखना खुरेल सुख। फिर देखिए आ जाते हैं 23 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस टीम ने पहली आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब जीता है। तो याद रखिएगा जिस टीम ने पहली आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब जीता है वो है न्यूजीलैंड। और न्यूजीलैंड देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए 24 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 2021 में भारत और किस देश की अंतरिक्ष एजेंसियों के बीच भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के लिए सहयोग समझौता हुआ है। तो याद रखिएगा 2021 में भारत और जिस देश के बीच में अंतरिक्ष एजेंसियों के बीच में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के लिए सहयोग समझौता हुआ है वो देश है फ्रांस। और फ्रांस देखिए है ऑप्शन नंबर डी में, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए 25 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रसिद्ध इस्लामिक विद्वान मुफ्ती फैज़ उल वाहिद का हाल ही में निधन हो गया है, उन्होंने सबसे पहले कुरान किस भाषा में अनुवाद किया? तो याद रखिएगा कि प्रसिद्ध इस्लामिक विद्वान जिनका नाम क्या है मुफ्ती फैज़ उल वहीद, इनका हाल ही में जो निधन हो गया, इन्होंने कुरान को सबसे पहले जिस भाषा में अनुवाद किया था वो भाषा है गोजरी भाषा। और गोजरी भाषा देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 26 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 2021 में मैड्रिड ओपन महिला एकल खिताब जो कि टेनिस का है किसने जीता है? तो याद रखिएगा मैड्रिड ओपन महिला एकल खिताब जो कि खिताब ये किसका है, टेनिस का है, इसको जिन्होंने जीता है वो है एरिना सबलेंका। तो एरिना सबलेंका देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है 2021 में मैड्रिड ओपन महिला एकल खिताब टेनिस के लिए जिन्होंने जीता है उनका नाम क्या है? एरिना सबलेंका। फिर देखिए आ जाएंगे 27 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पंडित देबू चौधरी जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह किस वाद्य यंत्र से संबंधित थे? तो याद रखिएगा पंडित देबू चौधरी जिनका हाल ही में निधन हो गया है ये जिस वाद्य यंत्र से संबंधित थे वो था सितार। सितार देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिएगा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है 28 नंबर, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस माह को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जिस माह को मनाया जाता है वो माह है मई अक्टूबर। मई अक्टूबर के बीच में मनाया जाता है और मई अक्टूबर की बात देखिए ऑप्शन नंबर डी में आया है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इस आपको याद रखना है कि मई अक्टूबर में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हम 29 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ग्रीन ऊर्जा पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? तो याद रखिएगा ग्रीन ऊर्जा पुरस्कार 2021 जिन्हें दिया गया, जिसे दिया गया, जिस संस्था को, वो है I R E D A. I R E D A देखिए आया है ऑप्शन नंबर यहाँ देखिए आया है I R D A I, sorry I R D A I को दिया गया है। तो I R D A I आया है ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर आंसर सही हो जाएगा। देखिए थोड़ा नाम ये मिल रहा है ऑप्शन ए और बी, आपको याद रखना है कि ग्रीन ऊर्जा पुरस्कार 2021 जिसे दिया गया है वो है I R D A I है, ये नहीं है, ये देखिए इससे मिलता जुलता नाम है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे 30 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस सागर में भारतीय और इंडोनेशिया नौसेनाओं ने पैसेक्स 2021 का आयोजन किया? नौसेना मतलब कोई युद्ध अभ्यास है, इसका नाम क्या है? पासेक्स। तो पासेक्स 2021 जो युद्धाभ्यास जो दो, दो सैनिकों ने किया, मतलब दो सेनाओं ने किया, भारतीय और इंडोनेशियन जो नौसेना ने किया, जिसका नाम पैसेक्स 2021 रखा गया, कह रहे हैं वो किस में, कहाँ पे किया गया? तो जानते रहिएगा जहाँ पे किया गया है वो है दक्षिण अरब सागर। दक्षिण अरब सागर की बात देखिए ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि दक्षिण अरब सागर में भारतीय और इंडोनेशियन नौसेनाओं ने पासेक्स 2021 का आयोजन किया। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ twenty, thirty one number question क्या कह रहा है कि हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट की टीम के मुख्य कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपको याद रखना है कि हाल ही में जिन्हें भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है वो है रमेश पवार। और रमेश पवार की बात देखिए आया है ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे 32 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में गाजा स्थित फिलिस्तीन समूह हमास ने इजरायल की ओर अल अक्सा मस्जिद के पास कई रॉकेट दागे थे। अल अक्सा मस्जिद कहाँ है? तो क्वेश्चन कह रहा है कि अल अक्सा मस्जिद कहाँ है? तो जानते रहिएगा अल अक्सा मस्जिद जो है यह है यरूशलेम में, और यरूशलेम देखिए है ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से किस चक्रवात का प्रभाव हाल ही में गुजरात तट, महाराष्ट्र, गोवा तट पर देखने को मिला? तो याद रखिएगा जिस चक्रवात का प्रभाव हाल ही में गुजरात, महाराष्ट्र और गोवा तट पर देखने को मिला है उसका नाम है ताउते। ताउते देखिए है ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो याद रखना है कि ताउते ही वो चक्रवात है जिसका हाल ही में प्रभाव गुजरात में भी देखने को मिला है, महाराष्ट्र में भी और गोवा तट पर भी। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जापान के order of the rising sun से किसे सम्मानित किया गया है? तो आपको याद रखना है कि जापान के order of the rising sun सम्मान जिसे दिया गया है, जिससे सम्मानित किया गया है, वो हैं श्यामला गणेश। और श्यामला गणेश देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि श्यामला गणेश हैं, यह इन्हीं को जो है जापान के order of the rising sun से सम्मानित किया गया है। फिर देखिए थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन आ जाएंगे, कह रहा है क्वेश्चन कह रहा है कि किसने मिस यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीता? तो याद रखिएगा जिन्होंने मिस यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीता है वो हैं हरनाज कौर संधू। और हरनाज, हरनाज कौर संधू देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि हरनाज, हरनाज कौर संधू जी ने मिस यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीता है। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व मधुमक्खी दिवस वर्ल्ड बी डेज हर साल कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा विश्व मधुमक्खी दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है बीस मई को। और बीस मई की बात देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मोक्टर ओउने किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो जानते रहिएगा मोक्टर ओउने जो हैं ये प्रधानमंत्री बने हैं माली के। माली देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो याद रखना है आपको कि मोक्टर ओउने जो हैं ये माली देश के प्रधानमंत्री बने हैं। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे थर्टी एट नंबर क्वेश्चन क्या करें कि सुंदरलाल बहुगुणा हाल ही में जिनका निधन हो गया है वह एक थे, तो क्या थे एक? तो याद रखिएगा कि सुंदरलाल बहुगुणा जिनका हाल ही में निधन हो गया है वो जो थे एक पर्यावरण चिंतक थे। और पर्यावरण चिंतक की बात आई है देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारा डी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ जिसे शॉर्ट में कहते हैं एफ आई एच के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में जिसे नियुक्त किया गया है वो है नरेंद्र बत्रा। और नरेंद्र बत्रा देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, अ, में भी अभी इसके में और भी हैं। देखिए यह क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वैश्विक जी ट्वेंटी स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी किस देश ने की? तो याद रखिएगा वैश्विक जी ट्वेंटी स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी जिस देश ने की है वो है इटली। और इटली देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिएगा हमारा नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, और नेक्स्ट नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक के लेखक कौन है? तो जानते रहिएगा नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक के लेखक जो हैं वो है अवतार सिंह भसीन। और अवतार सिंह भसीन देखिए यहाँ है ऑप्शन नंबर देखिए आया है यहाँ पे सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए तो, अ, फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश ने चक्रवात का नाम यास रखा है? मतलब जो भी हाल ही में जो, जो चक्रवात आया होगा उसका नाम यास किस देश ने इस, इस नाम को दिया है? तो याद रखिएगा वो उस देश का नाम है ओमान। ओमान देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा कि जिस देश ने चक्रवात का नाम यास रखा था या रखा है वो है ओमान। फिर देखिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नया नाम क्या है? तो याद रखिएगा मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का जो नया नाम है वो है ओलंपियन बलबीर सिंह सीनियर अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, जो कि आया है ये ऑप्शन नंबर आपका बी में आया है, तो हमारा यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो मे भी आपको यहाँ सारी चीज़ क्वेश्चन वन बाई वन सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर सारी चीज़ क्लियर हो रही हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thank you very much for watching this video. Thank you.